Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपके फ़ोन में WiFi Scanner ना हो तो क्या करें। ठीक है, WiFi Scanner ना हो तो कैसे हम कस्टम तरीके से WiFi Scanner का यूज़ करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। So first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. यहाँ पे हम वाईफाई पे क्लिक करते हैं और जैसे यहाँ पे आप अभी हमारे फ़ोन में देख सकते हैं कि WiFi Scanner हमारे फ़ोन में है और वो प्रॉपर तरीके से काम भी कर रहा है। अब आपको अगर आपके फ़ोन में हो और अगर आपको न दिखे तो आपको वाईफाई वाले ऑप्शंस पे जाना है, तो आपको जो है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपका WiFi Scanner. ठीक है, अब अगर WiFi Scanner आपने ढूंढ लिया, अब आपको पता चल रहा है कि आपके फ़ोन में WiFi Scanner जैसा फीचर नहीं है, तो हम यहाँ पे कस्टम तरीका यूज़ करेंगे। आपको अपना गूगल प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे WiFi Scanner. ठीक है, WiFi Scanner सर्च करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका WiFi QR code password scanner आपको देखने को मिल जाएगा। आप एक कस्टम एप्लीकेशन का यूज़ करके WiFi Scanner का काम कर सकते हैं। अब देखिए डिफ़ॉल्ट फीचर नहीं है तो हम यहाँ पे कस्टम तरीका यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.